Hi friends, welcome back to M Nursing Knowledge. आज मैं आपके लिए type of IV fluid and its usages का एक वीडियो लेके आया हूं जो कि क्लिनिकल दृष्टि से बहुत ही इम्पोर्टेंट है। सबसे फर्स्ट में अपन बात करते हैं i.v fluids, intravenous fluids. Intravenous fluids क्या होते हैं? देखो, full form of IV fluid is intravenous fluid which is directly inject in veins. क्या होती है i.v fluid की full form? Intravenous fluids which is directly inject in vein. ये क्या है? डायरेक्टली वेन के अंदर इंजेक्ट किए जाते हैं। बात करें अपन टाइप ऑफ i.v fluid की, कौन कौन से टाइप होते हैं i.v fluids के, वो देखते हैं। सबसे फर्स्ट में अपन बात करें एनएस की, नॉर्मल सलाइन। सेकंड अपन बात करते हैं DNS, dextrose normal saline. Third पे अपन बात करते हैं RL, Ringer's lactate solution. Next अपन बात करते हैं मैनिटॉल सॉल्यूशन की। नेक्स्ट अपन बात करते हैं डेक्सट्रोज की। डेक्सट्रोज में D five percent, D ten percent और डी ट्वेंटी फाइव परसेंट solutions की। अब अपन आगे इन सभी को एक एक करके डिटेल से पढ़ेंगे। सबसे फर्स्ट में अपन बात करते हैं नॉर्मल सलाइन की, इसको एनएस बोलते हैं। देखो इसके कंपोजिशंस क्या क्या होते हैं। इसमें कंपोजिशंस में अपन देखते हैं ईच हंड्रेड एम एल contain zero point nine percent N A C L. प्रत्येक हंड्रेड एम एल के अंदर zero point nine percent sodium chloride पाया जाता है। इसकी टोनिसिटी देखो क्या होती है, आइसोटोनिक सॉल्यूशन में इसको इंक्लूड किया गया है। नेक्स्ट अपन बात करते हैं यूजेज ऑफ एनएस। एनएस के क्या यूजेज है? डिहाइड्रेशन, अगर किसी पेशेंट में क्या है, पानी की कमी है, वो किस वजह से हो सकती है? डायरिया, वोमिटिंग की वजह से हो सकती है, तो इसमें अपन एनएस यूज कर सकते हैं। नेक्स्ट अपन बात करें ब्लड लॉस, अगर कोई पेशेंट उसमें किसी ट्रॉमा या सर्जरी कारण ब्लड लॉस हो गया तो अपन उसमें नॉर्मल सलाइन का यूज कर सकते हैं। अपन बात करें वाउंड क्लीनिंग, अगर किसी कोई पेशेंट है उसके वाउंड है तो उसको क्लीन करने के लिए अपन इसका यूज कर सकते हैं। नेक्स्ट अपन बात करते हैं सोडियम इम्बैलेंस, अगर कोई पेशेंट है उसमें सोडियम इम्बैलेंस हो गया तो अपन एनएस का यूज कर सकते हैं। नेक्स्ट अपन बात करें डाइल्यूट इंजेक्शन पाउडर, इंजेक्शन को डाइल्यूट करने के लिए भी इसका यूज किया जाता है। नेक्स्ट अपन बात करते हैं नोट की, किसी पेशेंट को ब्लड प्रेशर की समस्या है तो पेशेंट को एनएस नहीं देनी चाहिए। अब देखो किसी पेशेंट को कब एनएस देनी चाहिए और कब नहीं देनी चाहिए। अगर किसी पेशेंट का बीपी ब्लड प्रेशर लो हो तो उसे एनएस दे सकते हैं, और किसी पेशेंट का ब्लड प्रेशर यानी बीपी हाई है तो उसको एनएस नहीं दे सकते। नेक्स्ट अपन बात करते हैं डीएनएस की, डेक्सट्रोज नॉर्मल सलाइन की। ठीक है, इसके कंपोजिशंस में देखो क्या क्या आता है। देखो कंपोजिशन की बात करें zero point nine percent N A C L पाया जाता है plus zero point five gram dextrose each hundred M L contain के अंदर। ठीक है, नेक्स्ट अपन बात करते हैं इसकी टोनिसिटी की, हाइपरटोनिक सॉल्यूशन होता है। नेक्स्ट अपन बात करते हैं यूजेज की। सबसे फर्स्ट में बात करें डिहाइड्रेशन, अगर किसी पेशेंट में पानी की कमी है तो अपन इसका यूज कर सकते हैं। नेक्स्ट अपन बात करें टू ट्रीट इंसुलिन, अगर कोई पेशेंट इंसुलिन शॉक में गया तो उसको ट्रीट करने के लिए इसका यूज कर सकते हैं। नेक्स्ट अपन बात करें हाइपोटेंशन, अगर किसी पेशेंट का बीपी ब्लड प्रेशर कम है तो अपन इसका यूज कर सकते हैं। नॉट, इसमें नॉट में देखो क्या है, not useful for diabetic patient, क्या है ये नहीं है उपयोगी किसके लिए, डायबिटिक पेशेंट के लिए लाभदायक नहीं है।
नेक्स्ट अपन बात करते हैं R L Ringer's lactate solution की। इसका हार्टमान सॉल्यूशन भी बोलते हैं। इसके कंपोजिशन देखो क्या होते हैं। कंपोजिशन की बात करें, it is mixture of electrolyte in which present NaCl, KCl and sodium lactate. Next अपन बात करते हैं इसके यूजेज की। यूजेज में देखो इसका यूज कब किया जाता है, डिहाइड्रेशन, अगर किसी पेशेंट में पानी की कमी है तो इसका अपन यूज कर सकते हैं। किसी पेशेंट में इलेक्ट्रोलाइट इंबैलेंस है तो अपन इसका यूज कर सकते हैं। नेक्स्ट अपन बात करें ड्यूरिंग द सर्जरी, इसके सर्जरी के दौरान अपन इसका यूज कर सकते हैं। नेक्स्ट अपन बात करें न्यूट्रिशनल डिफिशियंसी, बर्निंग कंडीशन, अगर कोई पेशेंट है वो जल गया तो इसके दौरान अपन आरएल का यूज कर सकते हैं। इसकी टोनिसिटी की बात करें तो यह आइसोटोनिक सॉल्यूशन के अंदर इंक्लूड किया जाता है। नेक्स्ट अपन बात करते हैं मैनिटॉल सॉल्यूशन की। इसमें कंपोजिशन क्या पाया जाता है, 20 gram mannitol in 100 M L, 100 M L के अंदर 20 ग्राम मैनिटॉल पाया जाता है। अब देखो इसके यूजेज की बात करें तो usage this is this is type of diuretic solution, एक डायूरेटिक सॉल्यूशन का टाइप है। It is increase the volume of urine, ये क्या बॉडी के अंदर किसकी यूरिन की मात्रा को बढ़ा देता है। इसका यूज कब करते हैं, एक्यूट रीनल फेलियर के अंदर इसका यूज, इसका यूज किया था। डिक्रीज्ड आईसीपी, अगर किसी पेशेंट में आईसीपी क्या है, कम है, इंट्राक्रैनियल प्रेशर क्या है, कम है, तो अपन इसका यूज करते हैं। इंक्रीज्ड आईओपी, अगर किसी पेशेंट में आईओपी बढ़ा हुआ है तो अपन इसका यूज कर सकते हैं। इंट्राऑक्यूलर प्रेशर क्या है, बढ़ा हुआ, तो इसका यूज कर सकते हैं। नेक्स्ट अपन बात करें सेरिब्रल एडिमा, जो ब्रेन का सूजन है, उसमें अपन इसका यूज कर सकते हैं। नेक्स्ट अपन बात करते हैं डेक्सट्रोज की। इसके सबसे फर्स्ट में अपन बात करते हैं कंपोजिशन की। इसमें देखो अपन सबसे फर्स्ट में डी फाइव परसेंट की बात करें, इसमें five gram dextrose in each hundred M L contents. इसमें क्या पाया जाता है, पाँच ग्राम डेक्सट्रोज पाया जाता है इन ईच हंड्रेड एम एल, प्रत्येक हंड्रेड एम एल के अंदर। नेक्स्ट अपन बात करते हैं डी टेन, टेन परसेंट की बात करते हैं तो इसमें दस gram dextrose in each hundred M L के अंदर, हंड्रेड एम एल कंटेंट्स के अंदर पाया जाता है। नेक्स्ट अपन बात करते हैं डी ट्वेंटी फाइव परसेंट की, इसके अंदर पच्चीस gram dextrose in hundred M L, hundred M L के अंदर कितना पाया जाता है, पच्चीस ग्राम डेक्सट्रोज पाया जाता है। नेक्स्ट अपन बात करें इनके यूजेज की। यूजेज में देखो सबसे फर्स्ट में अपन बात करते हैं डिहाइड्रेशन की, अगर किसी पेशेंट में पानी की कमी है तो अपन इसका यूज कर सकते हैं। नेक्स्ट अपन बात करें वीकनेस, अगर किसी पेशेंट में क्या वीकनेस है, कमजोरी है, तो अपन इसका यूज कर सकते हैं। नेक्स्ट अपन बात करें डिजीनेस, अगर कोई किसी पेशेंट को चक्कर आ रहा है तो उसके दौरान अपन इसका यूज कर सकते हैं। Thanks for watching. Please like, share and subscribe my YouTube channel M Nursing Knowledge.